नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल वेदानसी टेक्निकल क्लासेज में दोस्तों आज किस वीडियो में जो एक बहुती सांदार जबरदस्त एक्सपेरिमेंट में आप लोगों को बताने वाला हूँ और दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पारे हूँ, ये मैंने कटोरी में लिया है पैटरॉल और ये है दोस्तों थर्माकॉल दोस्तो वैसे तो थर्माकोल जो है अगर आप लोग खुल्य वातावरन में छोड़ दोगे तो हजारो वर्षो तक जो है यह नस्ट नहीं होता हजारो वर्षो तक जो है इसका आपगठन नहीं होता लेकिन दोस्तो यह जानकर बहुत ही आस्रे होगा आप सभी को कि यदि ये थर्माकोल जो है इस पेट्रोल से react करता है पेट्रोल के contact में आता है तो तुरंद थर्माकोल जो है वो नस्ट हो जाता है जी हाँ दोस्तों बिलकुल 100% अभी में आपको live बताऊंगा एक experiment के द्वारा बताऊंगा कि थर्माकोल जो है directly किरिया करके पेट्रोल से ब जो है सांदार experiment यदि आप लोगों को regular प्राप्ट करना है regular आप लोगों को देखना है तो आप लोग जुड़े रहे हमारे इस YouTube चैनल के साथ वैसे तो दोस्ता आप सभी को पता है ITC related content जो है यहाँ पे आप लोगों को मिलता रहता है लेकिन ऐसा ही कुछ important experiment जो है वो भी आप लोगों को इस YouTube चैनल पर मिलते रहेंगे तो सबसे पहले एक छोटा सा टुकडा में लेता हूं थर्मा कोल का और आपको live जो है experiment करके बताता हूं कि जैसे हम इसको petrol में डालेंगे तो यहाँ पर आप देख बारे हो काफी fast काफी जल्दी से react करके यह है जो थर्मा कोल ह है वह बिल्कुल खतम हो चुका है एक बार फिर से हम experiment करते हैं जैसे हम एक टुकडा डालते हैं इसमें तो आप देख बारे हो तुरंत जो है जैसे हम इस केरोसिन में इसे इंसर्ट करते हैं पेट्रोल में डालते हैं इसके साथ घुल जाता है react कर लेता है दोस्तों एक बार थोड़ा सा बड़ा टुकडा में इसमें डालता हूँ अब यहाँ पे आप लोग देख बारे हो जैसे ही थोड़ा सा बड़ा टुकडा भी मैंने इसमें डाला तो पूरा का पूरा टुकडा जो है गाइप हो गया आपको काफी जो है आस्रे यहाँ पे देखने को मिल रहा ह कि काफी सांदार यह reaction जो है थर्मा कोल और पेट्रोल की हम यहां पे देख सकते हैं यदि दोस्तों और बड़ा टुकड़ा यदि इसमें डालेंगे तो क्या होगा तो देखते हैं यह देखें पूरा का पूरा बड़ा टुकड़ा मैंने इसमें डाल दिया है काफी आसानी से यह जो है इसके साथ reactor के गाइप हो रहा है और यह देखो पूरा का पूरा घुल कर इसमें डाल दोस्तों इसी तरीके से एक बार में जो है इस पूरे के पूरे टुकड़े को इसमें इंसर्ट कर देता हूं तो जैसे ही मैंने पूरे के पूरे टुकड़े को इसमें हो रहा है तो इस तरीके से यह बहुती सांदार रियक्शन जो है पेट्रोल और थर्माकॉल की मैंने बताई दोस्तों आप लोगों को यह हैं जानकर हेरानी होगी कि यदि मैं इसमें बहुत ज्यादा क्वांटिटी में थर्माकॉल यदि मिक्स करूं तो यह जो है एक तरीके स एक कमपाउंड बनेगा और वो जो कमपाउंड होता है लगबग लगबग फेवि कोल के जैसा ही कमपाउंड यह तैयार हो जाता है तो आप लोगों ने आज की स वीडियो को जो है कापी पसंद क्या होगा दोस्तों आप लोगों को आज का chicken काफी सांदार लगा होगा यदि आप लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग कमेंट बोक्स में जरूर बताएगा दोस्तों और इसी तरह के और आप लोगों को देखना है तो आप लोग जुड़े रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ मिलेंगे दोस्तों नेक्स वीडियो में नई अपडेट के साथ नए टॉपिक के साथ नए कॉंसेप्ट के साथ नए एक्सपरिमेंट के साथ अब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद